Hi friends, K Home's Cooking में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे अरहर की दाल रेसिपी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे सामग्री देख लेते हैं। दाल बनाने के लिए यहाँ पे हमने आधा कटोरी अरहर की दाल ली है। तो अरहर की दाल को हम कुकर में डाल देंगे। जो दाल है उसको हमें एक से दो बार धो लेना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने दाल को एक से दो बार धो लिया है, पानी निकाल लिया है। यहाँ पे हमने छोटी कटोरी से चार कटोरी पानी यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दाल में हमने आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच हमने नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद हम कुकर का जो ढक्कन है उसको बंद कर देंगे। कुकर का ढक्कन बंद करने के बाद यहाँ पे हमने गैस पे रख दिया है। जब तक हमारी दाल उबल रही है, यहाँ पे हमने आधा कटोरी से थोड़ा कम हमने आम की सूखी हुई कैरी, एक हरी मिर्च, दो साबुत मिर्च, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा धनिया लिया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने जो सूखी हुई आम की कैरी ली है उसको हम एक बार धो लेंगे और पानी हम अलग कर देंगे। पानी अलग करने के बाद यहाँ पे हम कैरी में आधा गिलास पानी डाल देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स जो हमारी कैरी है वो अच्छे से फूल जाएँगी। फ्रेंड्स यहाँ पे हमने एक हरी मिर्ची ली है, अदरक लिया है और थोड़ा सा हमने हरा धनिया लिया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो दाल है उसमें दो से तीन सीटी आ गई हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जो कैरी ली थी वो फूल गई हैं। मिर्ची को बारीक काट लिया है, अदरक को कद्दूकस कर लिया और हमने धनिया को बारीक काट लिया है। यहाँ पे हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है, उसमें हम डेढ़ बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है तो यहाँ पे हम एक चुटकी हींग डाल देंगे। हींग को हम भुनने देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद यहाँ पे हमने जो कद्दूकस किया हुआ अदरक लिया था वो डाल देंगे और अदरक को हमें ब्राउन होने तक भून लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे जीरा अदरक भुन गया है। तो उसके बाद हमने जो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ली थी वो डाल देंगे। मिर्ची को भी हम भून लेंगे। हरी मिर्ची भुन जाने के बाद यहाँ पे हमने दो साबुत लाल मिर्ची ली है वो डाल देंगे और मिर्ची को भी हम भून लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमने जो आम की सूखी हुई कैरी पानी में डाली थी तो वो डाल देंगे। पानी अभी हमने नहीं डाला है तो इसको हमें आधा मिनट के लिए चला लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर डाल देंगे।
उसके बाद यहाँ पे हमने एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर लिया है। आधा छोटी चम्मच हमने यहाँ पे नमक लिया है। क्योंकि फ्रेंड्स आधा चम्मच हमने नमक पहले डाल दिया था और आधा चम्मच हमने टोटल एक छोटी चम्मच नमक यूज किया है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है हमने। उसके बाद हमने जो कैरी का पानी बचाया था वो डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक मिनट के लिए हमने मसालों को पका लिया है। उसके बाद जो हमने दाल उबाली थी वो डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना परफेक्ट कलर आया है। तो दाल डालने के बाद हमें दाल को दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। हमें लगातार चलाते हुए पका लेना है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से दाल की रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। गरम मसाला को हम मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, दाल को पकते हुए दो से तीन मिनट हो गया है, हमने तेज़ आंच पर पका लिया है। तो यहाँ पे हमने जो बारीक कटी हुई हरा धनिया लिया था वो डाल देंगे। अभी हमने आधा धनिया डाला है, पूरा नहीं डाला है, थोड़ा हम बचा लेंगे। धनिया डालने के बाद हमें एक मिनट के लिए और पकाना है दाल को। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी दाल का जो कलर है कितना परफेक्ट आया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने धनिया डालने के बाद एक मिनट के लिए और पका लिया था और अब हमने गैस को बंद कर दिया है। गैस बंद करने के बाद जो हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया बचाया था वो डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने धनिया डाल दिया है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। और धनिया को हम मिक्स कर देंगे। अगर आप लोगों को हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल के Homes Cooking को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।